Video की colour grading kaise kare. फ्रेंड्स, अभी आप जो Video देख रहे हैं, स्काई आपको काफ़ी प्यारा लग रहा है और नेचर भी काफ़ी प्यारा लग रहा है, लेकिन ओरिजिनल Video देखिए, ये ओरिजिनल Video अब कैसा लग रहा है, बेकार सा लग रहा है, भद्दा लग रहा है, अच्छा नहीं लग रहा है, लग रहा है ना। लेकिन इसको हैं अब देखिए colour grading करने के बाद से कितना तगड़ा सा लग रहा है। ऐसा colour grading बहुत से लोग करना चाहते हैं, इस पर ऑलरेडी मैंने Video बना रखी है, फिर भी लोगों की कमेंट आ रही है कि भैया आपके जैसा मेरा Video colour grading नहीं हो पा रहा है, आखिर क्यों नहीं हो पा रहा है, वही बताने वाला हूँ और कैसे आप मेरे जैसा कर सकते हैं वो बताने वाला हूँ इस Video में। स्किप मत करना, ध्यान से देखना, जो भी सेटिंग करने वाला हूँ वो आपको करना पड़ेगा, नहीं करेंगे तो फिर आप वहीं के वहीं जैसे आप बना रहे हैं वैसे ही बनाते रह जाएंगे, मेरे जैसा नहीं कर पाएंगे, ठीक है। सबसे पहले जो भी फ़ोन यूज करते हैं, कैमरा यूज करते हैं, उसमें एक सेटिंग करनी है। Video रिकॉर्डिंग वाला ऑप्शन पे जाना है, वहाँ पे आपको ten eighty P resolution select कर लेना है, sixty F P S select कर लेना है, दो सेटिंग कर लेना है। अगर फ़ोन में वाइड एंगल है तो वाइड एंगल कर लेना है और आपको अपने फ़ोन की जो बैक कैमरा है बैक कैमरा यूज करना है। अगर कैमरा यूज करें तो उसमें तो कोई ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। तो ये काम कर लेना है। इतना काम करने के बाद से अपनी Video को आराम से शूट कर लीजिए, जो भी शूट करना चाहते हैं शूट कर लीजिए, ठीक है। शूट करने के बाद से अब आपको editing kaise करना है, चलिए हम आपको अपने mobile स्क्रीन पे ले चलते हैं, वहाँ पे हम आपको डिटेल में बताते हैं।
सबसे पहले अपने फ़ोन में vn app install कर लेना है। फ्रेंड्स, अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो आपको प्ले स्टोर पे vn app मिल जाएगा। अगर आपके पास आईफोन है तो आईफोन में ऐप स्टोर पे vn app मिल जाएगा, ठीक है। अगर आपके पास लैपटॉप है या कंप्यूटर है तो उसमें भी vn app मिल जाता है, ठीक है। vn app को अपने फ़ोन में ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे नीचे प्लस बटन पे क्लिक करना है, ऊपर न्यू प्रोजेक्ट लिखा हुआ दिखेगा, इस पर क्लिक कर देना है। अब आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी। जो भी Video आपने रिकॉर्ड करके रखी है उस Video को सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मैं अपनी Video सेलेक्ट कर लिया, हमारा Video यहाँ पे आ गया। अब Video कुछ इस तरीके से मैंने शूट करके रखा है, देख सकते हैं। आगे भी मैंने बताया। और इस Video को लास्ट में आएंगे, एक ब्लैक फ़ोटो दिखेगा, क्लिक करके इस पर डिलीट इसको कर देंगे। इतना काम करने के बाद से अपनी Video पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद से नीचे की तरफ यहाँ पे देखेंगे फ़िल्टर लिखा हुआ दिखेगा, इस पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे फ्रेंड्स हमको बहुत सारा बाय डिफ़ॉल्ट फ़िल्टर मिल जाता है, ठीक है। अगर हम किसी पे भी क्लिक करेंगे तो उस टाइप का हमारा Video की कलर हो जाता है, यानी कलर ग्रेड हो जाता है एक क्लिक में, ठीक है। तो ये अगर आप करना चाहते हैं तो इस तरीके से भी कलर ग्रेड आप कर सकते हैं एक क्लिक में, ठीक है। जिस तरीके से आपको चाहिए, जैसा चाहिए, ब्लैक एंड वाइट चाहिए या जिस टाइप का चाहिए वो आप यहाँ से कर सकते हैं। लेकिन नहीं, हम जो जिस तरीके से करते हैं अपनी Video की colour grading वो तरीका बताना तो हम कैसे करते हैं, देखिए यहाँ पे हमको मिलता है, पहले तो इसे ओरिजिनल हम कर लेते हैं।
सारा फिल्टर हमने हटा दिया। यहाँ पे एडजस्ट का ऑप्शन मिलता है, इस पर हम क्लिक करेंगे। उसके बाद से फ्रेंड्स यहाँ पे मैनुअली हम कलर ग्रेड करेंगे, जिससे हमारा Video ki colour grading होता है तो एकदम से ऑसम वाला निकल के आता है, जैसे कि आपने स्टार्टिंग में देखा। ठीक है, तो यहाँ पे हम कुछ ही टूल्स का यूज करके अपनी Video ki कलर का जो है ना ग्रेडिंग बहुत ही अच्छा हम कर सकते हैं। पहला जो colour grading करने के लिए टूल्स है वो है वाइब्रेंस, इस पर आएंगे, इसको हम इंक्रीज करेंगे कुछ इस तरीके से। ये अपनी Video के हिसाब से इंक्रीज करना होता है। अगर पूरा हंड्रेड करने पे ज़्यादा डार्क दिख रहा है तो आपको कम कर लेना है, लगभग सेवेंटी या एट्टी के लगभग कर लेना है। ठीक है, तो मैं इसको कर लेता हूँ एट्टी। ठीक है, हंड्रेड पे पूरा डार्क हो जा रहा है। ठीक है, टेम्परेचर दिखेगा, इस पर क्लिक करना, इसको माइनस कर देना है। ठीक है, माइनस फाइव कर देना है। इतना करने के बाद से आपको आगे की तरफ आना है, यहाँ पे शार्पन दिखेगा, इस पर आना है, इसको प्लस फाइव कर देना है, जिससे हमारी Video की क्लियरिटी बढ़ जाती है। अगर मान लीजिए आपकी Video थोड़ी धुंधली धुंधली दिख रही है, क्लियर नहीं दिख रहा है, तो शार्पन को आप इंक्रीज कर देंगे तो आपकी Video की क्लियरिटी बढ़ जाती है, आपकी Video क्लियर दिखती है। इतना कर लेना है। उसके बाद से ह्यू पे आएंगे, यहाँ पे इसको हम माइनस की तरफ ले जाएंगे, माइनस हम टेन कर देंगे या फाइव भी रख सकते हैं। Video के हिसाब से इसे सेट करना होता है। तो मैं टेन कर लिया। टेन करने के बाद से यहाँ पे अब हमको कुछ नहीं करना है, सिंपल इधर आएंगे और यहाँ पे ब्राइटनेस है, सेचुरेशन, इसका भी कोई काम नहीं, यहाँ पे ओके हम कर देंगे। ओके करने के बाद से देखिए आपको अपनी गैलरी में एक वाइट फ़ोटो रखना है। ठीक है, वाइट फ़ोटो, जैसे कि मैं यहाँ पे प्लस पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे लिखा हुआ है टैप टू ऐड स्टिकर, इस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे फ़ोटो Video वाला ऑप्शन पे जाएंगे। यहाँ पे गैलरी में वाइट फ़ोटो रखेंगे, फ़ोटो को सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि मेरे स्टॉक वाला ऑप्शन है, इसमें फ़ोटो है वाइट फ़ोटो, तो आपको अपनी गैलरी में एक वाइट फ़ोटो इस तरीके का रखना है। अगर नहीं है तो आप पिक्सल लैब ऐप से इसे इजी तरीके से बना सकते हैं। ठीक है, अब इसको मैं पूरा बड़ा कर लेता हूँ, जितना बड़ा हमारा Video है। इतना बड़ा करने के बाद से अब इस वाइट वाले फ़ोटो पे क्लिक करेंगे और नीचे की तरफ यहाँ पे ब्लेंडिंग का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना है। अब इस पर आपको एक सॉफ्ट लाइट का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना है। इसको आपको अपनी Video के हिसाब से देख लेना है कितना पे ऑसम लग रहा है। तो यहाँ पे मैं इसको लगभग कर लेता हूँ फिफ्टी। ठीक है, ओके कर देंगे। ओके करने के बाद से देख सकते हैं हमारी Video की क्वालिटी कुछ इस तरीके का आ रहा है। ठीक है, अब हम अपनी Video पे क्लिक करेंगे, फिल्टर पे आएंगे। अब यहाँ पे जो सेचुरेशन है, वाइब्रेंस, इस पर क्लिक करेंगे। ठीक है, और इसको इंक्रीज करके देख लेंगे। तो इसे हम पूरा हंड्रेड ही कर लेते हैं। ठीक है, हंड्रेड पे अच्छा लग रहा है। और टेम्परेचर जो है, टेम्परेचर को हम माइनस प्लस करके देख लेंगे कितना पे ऑसम लग रहा है। ठीक है, तो इसको हम प्लस फाइव कर लेते हैं, प्लस फाइव पे तगड़ा लग रहा है, माइनस पे थोड़ा ज़्यादा ब्लू टोन आ जा रहा है, ठीक है। तो प्लस कर लेंगे, प्लस फाइव, ठीक है। वीडियो के हिसाब से ये करना होता है, आपको प्लस माइनस करके देख लेना है कितना पे औसम लग रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए जो ये शार्पन है, शार्पन तो मैंने कर लिया। यहाँ पे ह्यू जो है, ह्यू को भी माइनस प्लस करके देख लेंगे कितना पे औसम लग रहा है। तो यहाँ पे हमारा जो है ना टेन पे अच्छा लग रहा है, टेन पे ही रहने देंगे। अब यहाँ पे आएंगे, एच एस एल लिखा हुआ ऑप्शन दिखेगा इस पर, यहाँ पे हम सेलेक्ट करेंगे ब्लू वाला, ये जो है ना इस पर सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद से इसको हम डार्क की तरफ ले जाएंगे, ठीक है, डार्क की तरफ, ठीक है। आ, इसको हम माइनस की तरफ ले जाएंगे, सॉरी हाँ माइनस टेन के लगभग कर देंगे, ठीक है। और इसको भी डार्क की तरफ ले जाएंगे, ठीक है। इधर की तरफ डार्क जो है ना इस साइड लेके आएंगे, लाइट की तरफ ले आएंगे तो इस पर लाइट आएगी, तो डार्क की तरफ ले जाएंगे। अब यहाँ पे ये वाला जो है ना स्काई ब्लू, इस पर क्लिक करेंगे, इसको भी हम यहाँ से इसको डार्क की तरफ ले जाएंगे और इसको इतने पे रहेंगे, इसको यहाँ से थोड़ा सा डार्क कर देंगे, ठीक है, इतना कर देंगे। अब यहाँ पे आएंगे, ये जो ऑरेंज है इस पर क्लिक करेंगे, इसको हम सेचुरेशन को कम कर लेंगे, ऑरेंज वाले सेचुरेशन को कम कर लेंगे। आ, यहाँ पे इसका सेचुरेशन को थोड़ा सा हम डार्क की तरफ ले जाएंगे, ठीक है। और रेड वाले पे क्लिक करेंगे, इसको हम थोड़ा सा डार्क की तरफ ले जाएंगे, आ, लाइट को इसको इधर डार्क की तरफ ले जाएंगे, इसको ऑरेंज की तरफ थोड़ा सा ले जाएंगे, ठीक है, बस इतना। यानी यहाँ पे जो भी हम कर रहे हैं वो दिख रहा है लगभग ट्वेंटी, फोर्टीन, नाइन्टी, ट्वेंटी के लगभग सारा चीज़ है मैंने कर लिया। अब यहाँ पे येलो जो टोन है येलो पे आएंगे, येलो को हम जो सेचुरेशन है इसको थोड़ा सा कम कर लेंगे, येलो, ठीक है, इसको कम कर लेंगे और डार्क की तरफ ले जाएंगे, ठीक है। और इसको हम यहाँ से मैनेज कर लेंगे, ठीक है। तो ये इतना पे कर लेते हैं लगभग टेन के लगभग, ठीक है। ग्रीन है, ग्रीन पे क्लिक करेंगे, ग्रीन का सेचुरेशन हल्का सा हम कम कर देंगे, ठीक है, हल्का सा कम कर देंगे लगभग माइनस ट्वेंटी। और लाइटनेस है, लाइटनेस को आप कम और ज़्यादा कर सकते हैं, यहाँ से देख सकते हैं लाइट को हम कम ज़्यादा करें तो इसको आपको डार्क ही रखना है, ठीक है। लाइटनेस को पूरा कम कर देना है, ठीक है। अब यहाँ से इसका कलर भी आप चेंज कर सकते हैं, तो मैं थोड़ा सा इस पर येलो टोन देना चाहता हूँ, जो ग्रीन है उस पर येलो टोन, ताकि देखने में औसम लगे। इतना काम करने के बाद से इसे ओके कर देंगे यहाँ से। अब हमको यहाँ पे कुछ करना नहीं है, एक छोटा सा चीज़ अप्लाई करेंगे, जैसे कि वाइट फ़ोटो जैसे हमने गैलरी में रखा था, ठीक है, वैसे ही एक हम ब्लैक फ़ोटो भी रखेंगे। यहाँ पे प्लस पे क्लिक करेंगे और स्टॉक पे यानी फ़ोटो वीडियो वाले ऑप्शन पे जाएंगे, एक ब्लैक फ़ोटो को अपनी गैलरी से सेलेक्ट कर लेंगे और कुछ इस तरीके से इस पे उंगली रख के इसे बड़ा कर लेंगे। और यहाँ पे दो लाइन दिखेगा, इस लाइन के सेंटर में लाना है, जैसे ही लाइन दिखेगा इसको ऊपर की तरफ इस सरकार के कुछ इस तरीके से लेकर जाना है और इसके आधा लाइन पे आपको इस फोटो को, ब्लैक फोटो को छोड़ देना है, ठीक है। और इसका लेंथ जो है ना यहाँ से पूरा बड़ा कर लेना है, जितना बड़ा आपका वीडियो है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको ऊपर डुप्लीकेट लिखा हुआ दिखेगा, इस पर क्लिक करना है तो एक डुप्लीकेट लेयर बन जाएगा। इस पर उंगली रख के इसको नीचे की तरफ लाना है और उसी लाइन से मैच करा लेना है और ऊपर के लाइन देख लेना है कितने लाइन जो वाइट वाला लाइन दिख रहा है इस पर कितना पे हम लाकर छोड़े हैं उतना ही पे इसको भी आपको लाकर सेम छोड़ देना है इसे। जैसे कि मैं यहाँ पे छोड़ दी इसे, ठीक है, आ, छोड़ देता हूँ इतना पे। मतलब इससे क्या होगा कि हमारा Video का जो लुक है ना और अच्छा हो जाता है, देखने में औसम लगता है। अब अपनी Video पे क्लिक करेंगे और इसको थोड़ा ऊपर की तरफ मूव कर देंगे, ठीक है, ताकि हमारा नीचे वाला एरिया ज़्यादा दिखे ऊपर वाला थोड़ा कम, ठीक है। इतना करने के बाद से अब मैं प्ले करके दिखा देता हूँ आपको।
बेकार सा लग रहा है, भद्दा लग रहा है, अच्छा नहीं लग रहा है, लग रहा है ना, लेकिन इसको हैं अब देखिए colour grading करने के बाद।
इतना पे करने के बाद से हमारा Video जो है ना पूरा हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो चुका है, एडिट हो चुका है। अब यहाँ पे शेयर का जो ऑप्शन है इस पर हम क्लिक करेंगे। शेयर पे क्लिक करने के बाद से यहाँ पे टेन एटी पी सेलेक्ट कर लेंगे, यहाँ पे सिक्सटी एफ पी एस सेलेक्ट कर लेंगे और ये जो एवरेज जो बिट रेट होता है ना इसको आपको फिफ्टी लग रखना है, ठीक है, यानी आपको सेंटर में रखना है, ठीक है। उसके बाद से यहाँ पे एक्सपोर्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे एक्सपोर्ट पे क्लिक करेंगे ये आपका Video जो है ना आपकी गैलरी में सेव्ड हो जाएगा। सो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको Video पसंद आई हो, समझ में आएगा कैसे अपनी Video को colour grading करना है। Video पसंद आई हो तो लाइक करना, शेयर करना, एक प्यारा सा कमेंट करना और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल प्रेस कर लेना। फ्रेंड्स बहुत से लोगों की ये भी कमेंट आ रही है कि सर हम एंड्रॉयड फ़ोन से अपनी Video शूट करके उससे colour grading कैसे करें। तो देखो भाई, अगर आप लोग चाहते हो कि मैं उस पर Video बनाऊँ तो आप लोग कमेंट ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। फिर मिलते हैं अगले Video में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।